हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bittu GK study में। तो गाइस, आज के सेंशन में मैंने कुछ नया ऐड किया है। हम मैथ्स पढ़ने वाले हैं आज के सेंशन में, जो कि है यूनिट डिजिट, जो कि number system के अंतर्गत आता है दोस्तों। तो मैंने आज मैथ्स का सेंशन उठाया है, I hope आपको अच्छा लगेगा। और आपके लिए एक लाइन मैंने लिखी है, है आज रात अगर काली तो कल सवेरा भी आएगा, मुसाफिर है ज़िंदगी में मंजिल का मुकाम भी आएगा, हर दर्द बेशक तुझे लाजवाब बनाएगा, मेहनत कर बंदे तू मेहनत से क्या कुछ नहीं पाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं हमारा मैथ्स का सेंशन। I hope आपको पसंद आएगा। तो आपको क्या करना क्या है, लाइक शेयर एंड कमेंट, और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए हमारे सेंशन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम एकदम बेसिक से पढ़ेंगे unit digits, इकाई का अंक पहचानना, जो कि हम पहले बेसिक तरीके से देखेंगे, फिर धीरे धीरे लेवल आगे बढ़ते जाएगा, हम फिर कुछ कठिन प्रश्न भी देखेंगे। तो जैसा कि पहली संख्या आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, यदि इसमें पूछा जाए कि इकाई का अंक क्या होगा, तो जी बिल्कुल इसमें राइट आंसर होगा एक, सिंपल है। और अगली संख्या में पूछा जाए कि इकाई का अंक क्या होगा, तो राइट आंसर होगा हमारा तीन। बेसिक सा क्वेश्चन है दोस्तों। और अगली जो संख्या है इसमें अगर पूछा जाए कि हमारा इकाई का अंक क्या होगा, तो सिंपल तरीके से हमारा राइट आंसर होगा छः, हम आसानी से बता सकते हैं। चलिए अब कुछ थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं धीरे धीरे। दोस्तों अगला जो है, इसमें यदि हमसे पूछा जाए इकाई का अंक क्या होगा, तो दोस्तों इसमें हमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम सारी संख्या को नहीं देखेंगे, हमें इकाई के अंक से मतलब है, हम इकाई के अंक को देखेंगे। यहाँ से सात उठाया, प्लस है तो प्लस लगाया, यहाँ से तीन उठाया जो कि इकाई का अंक है, और यहाँ पर तीन लिख दिया, इसका योग किया, योग हुआ हमारा दस, हमें दस से भी कोई मतलब नहीं है, दस में इकाई का अंक है जीरो, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जीरो। इसमें इकाई का अंक है मेरे प्यारे दोस्तों जीरो। I hope आपको समझ में आया होगा, नहीं आया होगा तो मैं फिर से बता दूंगा, आप कमेंट में बता दीजिएगा। तो चलिए एक बार फिर से समझ लेते हैं दोस्तों। तो पहली संख्या का हमने इकाई का अंक लिया, यूनिट डिजिट सात, और दूसरी संख्या का भी हमने इकाई यूनिट लिया जो कि यूनिट डिजिट है तीन, दूसरी संख्या का तीन, बीच में प्लस है प्लस लगाया, इन दोनों का योग किया, योग आया हमारा दस, और दस में इकाई का अंक है हमारा जीरो, तो इन संख्याओं का जो योग होगा और इनका इकाई का अंक होगा दोस्तों जीरो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न थोड़ा लेवल बढ़ते जा रहा है दोस्तों, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगले प्रश्न में इकाई के अंक की बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ से हमने इसका इकाई अंक लिया तीन, और यहाँ से चार, बीच में गुणा का चिन्ह है गुणा लगाया, प्लस का चिन्ह है प्लस लगाया, यहाँ से इकाई का अंक लिया हमने दो, यहाँ से लिया दोस्तों दो, इनका गुणा किया आया बारह, प्लस का प्लस लगाया दोस्तों, यहाँ पर आया चार, बारह में इकाई का अंक है दोस्तों दो, दो और चार हो गया हमारा छः, तो छः हमारा हो जाएगा दोस्तों इकाई का अंक इन संख्याओं का। I hope आपको समझ में आया होगा। एक बार फिर से देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ से हमने उठाया तीन, यहाँ से चार लिया, यहाँ से दो और यहाँ से भी दो, तो तीन गुणित चार प्लस दो गुणित दो, तीन और चार का गुणा आया बारह, प्लस लगाया और दो और दो का गुणा आया चार दोस्तों। बारह में इकाई का अंक है दो, हमें सभी संख्या नहीं देखनी, हमें सिर्फ इकाई का अंक चाहिए। बारह में इकाई का अंक है दो, दो और चार को जोड़ दिया, आंसर आया हमारा छः। तो इन संख्याओं का जो इकाई अंक होगा दोस्तों छः। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं आप दोस्तों, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यदि संख्या पाँच छः एक जीरो की पावर यानी कि घात में यदि कोई भी संख्या आए तो उनका जो इकाई अंक होगा स्वयं संख्या होगी, सेम वही संख्या आएगी। यदि इन संख्याओं पाँच छः एक जीरो की पावर में कोई भी संख्या आती है तो स्वयं संख्या ही unit digit होगी। वो किस प्रकार से होगी दोस्तों, चलिए एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं। यदि मैं संख्या ले लूँ फाइव की पावर टू, मतलब पाँच का दो बार गुणा, पाँच गुणित पाँच, तो आंसर आएगा हमारा पच्चीस। पच्चीस में इकाई का अंक होगा पाँच, यानी कि पाँच की घात कितनी भी ले लो उसमें इकाई का अंक पाँच ही आएगा। इसी प्रकार से छः, छः की घात कितनी भी ले लो, मैंने छः की घात दो लिया, छः गुणित छः, आंसर आया मेरा छत्तीस। छत्तीस में इकाई का अंक छः, मैंने छः की घात तीन लिया, छः गुणित छः गुणित छः, आंसर आया मेरा दो सौ सोलह। इसमें मेरा इकाई अंक है छः, यानी कि पाँच की घात, छः की घात, एक की घात, जीरो की घात, कितनी भी ले लो, जो हमारी unit digit है स्वयं संख्या आएगी। चलिए एक और बड़ा सा एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर संख्या है दो हज़ार छत्तीस, इसमें हमें इकाई का अंक है छः, हमें बाकी संख्या नहीं देखनी है, बाकी संख्या से हमें मतलब ही नहीं है, हम unit digit लेंगे यहाँ पर। तो इस संख्या में unit digit है छः, हम छः की पावर कितनी मान रहे हैं, छः की पावर दी है इतनी पाँच हज़ार तिरालीस, तो छः का पाँच हज़ार तिरालीस बार गुणा, जैसा कि रूल में हम पढ़ चुके हैं, छः का कितनी भी बार गुणा करो उसका unit digit आएगा छः, तो इसका भी जो आंसर होगा दोस्तों छः। छः की घात पाँच सौ तिरालीस, छः का पाँच सौ तिरालीस बार गुणा, हम इतना लंबा गुणा क्यों करें, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा हमारा छः। छः इस संख्या की unit digit होगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
यहाँ से थोड़ा नियम चेंज होगा। यहाँ पर दिया है 108, इसमें ईकाई का अंक है दोस्तों हमारा 8, ईकाई का अंक है हमारा 8। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, इसमें यूनिट डिजिट निकालने के लिए दोस्तों एक सिंपल सी मेथड है, इसको आप दिमाग में बैठा लीजिएगा। तो इसमें unit digit, digit फाइंड करने के लिए मैं बताता हूँ, आप दिमाग में इसे बैठा लीजिएगा। जो पावर दी हुई है इसमें हमें आखिरी की दो संख्या लेना है और इसमें चार का भाग देना है। चार का भाग दिए, चार का भाग देने पर जो शेषफल आता है, मैंने अंठानवे में चार का भाग दिया, मेरा शेषफल आया दो, दो मेरा शेषफल आया। मैंने संख्या का ईकाई अंक लिया दोस्तों और जो शेषफल मेरा बचा था उसकी पावर कर दिया आठ की। आठ का मैंने दो बार गुणा किया दोस्तों, चौंसठ, चौंसठ मेरा आया आंसर दोस्तों। चौंसठ में ईकाई का अंक हो गया मेरा चार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मेरा चार। इसमें ये हमारा ईकाई अंक हो जाएगा चार। दोस्तों आपको समझ में नहीं आया तो एक बार फिर से देख लेते हैं। मैंने दो संख्या लिया जो कि घात में है, उसको मैंने चार से डिवाइड किया, मेरा शेषफल बचा दोस्तों। यहाँ पर शेषफल को महत्व देना है दो, दो मेरा शेषफल आया। मैंने संख्या का unit digit लिया, unit digit की पावर मैंने टू कर दिया जो कि शेषफल बचा था, इसको गुणा किया, मेरा आंसर आया दोस्तों सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर में मेरा ईकाई का अंक है दोस्तों फोर, तो मेरा राइट आंसर हो जाएगा फोर। तो एक सौ आठ में ईकाई का अंक हो गया दोस्तों फोर। चलिए और आगे बढ़ लेते हैं। अगला है दोस्तों एक हज़ार चौबीस में हमें ईकाई का अंक बताना है जिसकी घात है बीस हज़ार चार सौ तिरपन। इसमें हमें ईकाई का अंक बताना है। सिंपल मेथड है, जो घात है उसमें आखिरी की दो संख्या उसमें मैं चार का भाग दूंगा, शेषफल बचेगा मेरा एक। मेरा शेषफल एक बचा दोस्तों। मैंने जो संख्या है उसका ईकाई अंक लिया, ईकाई अंक की घात में मैंने शेषफल लिखा जो कि एक मेरा बचा था। मैंने चार को एक, चार की घात एक में, एक में गुणा किया दोस्तों, आंसर आया मेरा चार। तो इसमें ईकाई का अंक हो जाएगा दोस्तों मेरा चार। एक बार फिर से देख लेते हैं। जो घात है उसकी दो संख्याओं, आखिरी दो संख्याओं में मैंने चार का भाग दिया, मेरा शेषफल बचा एक। शेषफल एक आया दोस्तों। जो संख्या दी है मैंने उसका ईकाई अंक लिया दोस्तों, ईकाई अंक की पावर मैंने एक कर दिया, चार को एक में एक बार गुणा किया मैंने तो मेरा आंसर आया चार। तो इसका ईकाई अंक हो गया दोस्तों हमारा चार। चलिए और आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों। अगला है सत्रह की पावर सत्रह। सिंपल है, आप सभी को पता है, मेथड जान गए हैं। सत्रह की पावर मैंने चार किया, इसमें भाग दिया दोस्तों मैंने, तो मेरा शेषफल आया एक। शेषफल एक आया दोस्तों। मैंने जो संख्या दी है उसका ईकाई अंक लिया, ईकाई अंक है मेरा सात, सात की पावर मैंने एक कर दिया जो कि शेषफल था, और मेरा आंसर आ गया दोस्तों सात। है ना सिंपल। चलिए और आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन थोड़ा हिला देने वाला है, चलिए इसमें जान लेते हैं क्या मेथड है। सेम वही मेथड है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना है आपको, बिल्कुल सिंपल है। जो घात दी है उसकी जो आखिरी की संख्या दो होती है, इसमें हमें चार का भाग देना है। चार का भाग मैंने दिया और इसमें भी चार का भाग दिया दोस्तों मैंने। यहाँ पर मेरा शेषफल बचा एक, यहाँ पर भी मेरा शेषफल बचा दोस्तों एक, और मैंने यहाँ से ईकाई अंक लिया सात, जो शेषफल बचा था एक, उसको घात में लगाया, गुणा का चिन्ह लगाया। यहाँ से इकाई का अंक लिया दोस्तों मैंने एक, जो शेषफल बचा था दोस्तों इसे लिया, उसको घात में लगाया और इसे सॉल्व किया। सात का एक में गुणा किया दोस्तों, मेरा ईकाई अंक आ गया सात। तो इस संख्या का जो राइट आंसर होगा दोस्तों सात, सात मेरा ईकाई अंक आ गया। अगला देख लेते हैं। अगला है 124 की घात है तीन सौ बहत्तर और तीन सौ तिहत्तर। तो इसमें मैंने भाग दिया दोस्तों चार का, आखिरी की दो संख्याओं में देना है दोस्तों। आखिरी की दो संख्या में मैंने भाग दिया चार का, इसमें भी आखिरी की दो संख्या में मैंने चार का भाग दिया दोस्तों। यहाँ पर मेरा चार का पूरा पूरा भाग चला गया दोस्तों। जब मैंने तीन जो सॉरी बहत्तर है, इसमें मैंने चार का भाग दिया तो मेरा शेषफल बचा जीरो, और यहाँ पर मैंने चार का भाग दिया तो मेरा शेषफल आया दोस्तों एक। तो यहाँ पर देख लेते हैं, जब एक रूल यहाँ पर है, आप इसे नोट कर लीजिए। जब किसी मतलब संख्या को चार से भाग देते हैं और शेषफल जीरो बच जाता है तो उस संख्या की घात हम चार लेते हैं। एक बचने पर एक घात लेते हैं, दो बचने पर दो घात लेते हैं, और जब शेषफल जीरो हो जाए तो उस संख्या की घात हम चार ही लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो संख्या उसका इकाई का अंक लिया दोस्तों चार, चार शेषफल जीरो बचा तो हमें सिर्फ चार ही लेना है। शेषफल जीरो बचता है तो चार लेना है, प्लस यहाँ की संख्या है ईकाई अंक है चार, जो कि ईकाई अंक है चार दोस्तों, इसको मैंने लिया, और यहाँ पर शेषफल बचा था हमारा एक। चार को चार बार गुणा किया दोस्तों मैंने, चार को चार बार गुणा करने पर मेरा जो इकाई का अंक आता है इसमें छः आता है, और चार को एक बार गुणा करने पर आया मेरा चार प्लस छः, आंसर आया दस। दस में इकाई का अंक है जीरो, तो राइट आंसर हो जाएगा मेरा जीरो। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो संख्याओं में दिया चार का भाग, यहाँ पर भी चार का भाग दिया, यहाँ पर मेरा शेषफल आ गया दोस्तों जीरो, यहाँ पर मेरा शेषफल आ गया एक। जब शेषफल जीरो बचता है तो इकाई के अंक की घात हम ले लेते हैं चार, जीरो बचने पर। जब शेषफल एक बचता है तो घात एक लेते हैं, दो बचता है तो घात दो लेते हैं। जब जीरो बचता है दोस्तों तो यहाँ पर हम घात लेंगे चार, जीरो नहीं लेंगे दोस्तों, चार लेंगे। शेषफल जीरो बचने पर हम इकाई अंक जो होता है उसकी घात हम चार लेते हैं, तो मैंने चार लिया दोस्तों, प्लस यहाँ पर इकाई का अंक है चार, यहाँ पर शेषफल बचा था मेरा एक, जो कि घात में लिया मैंने, इसको सॉल्व किया। चार को चार बार गुणा करने पर मेरा छः आया दोस्तों इकाई का अंक, और चार को एक बार गुणा करने पर मेरा चार आया दोस्तों, दोनों को ऐड किया मेरा आया दस, और दस में इकाई का अंक है दोस्तों जीरो, तो राइट आंसर हो जाएगा मेरा जीरो, इन संख्याओं का ईकाई अंक होगा। चलिए अगला देख लेते हैं।
अगला और जो लास्ट है हमारा, तीन की घात छः, तीन की घात बयालीस, सॉरी ग्यारह की घात बयालीस और सात की घात पैंतीस। यहाँ पर हमें इकाई का अंक फाइंड करना है। दोस्तों ये छः नहीं है, ट्वेंटी सिक्स है। थ्री की पावर ट्वेंटी सिक्स, तो थ्री की पावर ट्वेंटी सिक्स क्या है, इसकी सेम ट्रिक है दोस्तों, कोई भी अलग से इसमें हमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सेम ट्रिक है। ट्वेंटी सिक्स को मैंने भाग दिया चार से, बयालीस को भाग दिया मैंने चार से और पैंतीस को भाग दिया दोस्तों चार से, और यहाँ पर शेषफल बचा मेरा, यहाँ पर दो बचा, यहाँ पर दो बचा और यहाँ पर बचा मेरा शेषफल तीन। जब मैंने छब्बीस में चार का भाग दिया तो मेरा शेषफल दो आया, तो मैं तीन की घात कर लूँगा दोस्तों दो, तीन की घात दो कर लिया मैंने, बीच में गुणा का चिन्ह है, और बयालीस को चार से भाग देने पर शेषफल आया दोस्तों मेरा दो, तो ग्यारह की घात में दो, दो कर लूँगा और सात को पैंतीस, सॉरी पैंतीस को चार से भाग देने पर दोस्तों शेषफल आया मेरा तीन, तो तीन को मैं सात की घात में रख दूँगा। अब इसे मैं सॉल्व करूँगा दोस्तों, यहाँ पर मेरा नौ आ जाएगा, ग्यारह में इकाई का अंक है दोस्तों एक, जो कि नौ गुणित एक हो जाएगा, और सात में सात को तीन बार गुणा करेंगे हम तो इकाई का अंक आएगा दोस्तों तीन, और इन सभी को गुणा कर देंगे हम नौ तिया सत्ताईस, तो इसमें हमारा इकाई का अंक है सात, तो सात हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इकाई का अंक। तो ये था हमारा simple trick unit digit find करने का। I hope आपको पसंद आया होगा, नहीं आया होगा तो आप बता दीजिएगा, मैं अगले सेंसन में इसे फिर से समझा दूंगा। और अगले सेंसन में हम कुछ जो संख्याएँ होती है भाज्य अभाज्य संख्याएँ, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो thankyou for watching, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।